प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज चौथे Smart India Hackathon के ग्रैंड फिनाले को संबोधित किया। hackathon वो मंच है जहां छात्र रोजमर्रा की कठिनाइयों से निजात पाने के लिए उपाय ढूंढते हैं। इस मौके पर उन्होंने नई शिक्षा नीति पर अपने विचार रखे। उन्होंने कहा कि नई शिक्षा नीति नए भारत के सपनों को साकार करने और युवाओं को उनकी मंजिल तक पहुंचाने में सक्षम है।
शनिवार को आयोजित Smart India Hackathon के ग्रैंड फिनाले में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने छात्रों के प्रोजेक्ट्स के बारे में बड़ी उत्सुकता से सुना, उनसे सवाल पूछे और उनको प्रोत्साहित भी किया।
सबसे बड़ी बात यह है कि आप एर्नाकुलम में हैं और सोच रहे हैं सिक्किम के संबंध में, नॉर्थ ईस्ट के संबंध में। देखिए, जब ये नॉर्थ ईस्ट के लोग और सिक्किम के लोग ये जानेंगे कि दूर एर्नाकुलम में कोई नौजवान नॉर्थ ईस्ट की समस्या के समाधान के लिए मेहनत कर रहा है, आप कल्पना कर सकते हैं इसकी कितनी बड़ी ताकत है।
इस मौके पर नई शिक्षा नीति का उल्लेख करते हुए उन्होंने इसे भारत के सपनों को साकार करने वाली नीति बताया।
ये पॉलिसी 21वीं सदी के नौजवानों की सोच, उनकी जरूरतें, उनकी आशाओं, अपेक्षाओं और आकांक्षाओं को देखते हुए बनाने का व्यापक प्रयास हुआ है।
उन्होंने नई शिक्षा नीति के कई आयामों का उल्लेख किया, जैसे नई शिक्षा नीति में विज्ञान और कला के विषयों का मिश्रण। प्रधानमंत्री ने कहा कि इससे छात्रों की कल्पनाशीलता को नई उड़ान मिलेगी।
This concept has been gaining popularity and rightly so. One size does not fit all. One subject does not define who you are. There are no limits to discovering something new.
प्रधानमंत्री ने कहा कि नई शिक्षा नीति समाज के निचले से निचले स्तर के व्यक्ति को शिक्षित करने की क्षमता रखती है।
National Education Policy is big on access to education. Starting from primary education, in higher education, the aim is to increase gross enrollment ratio to 50% by 2035.
नई शिक्षा नीति में स्थानीय भाषा पर जोर का स्वागत करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि इससे भारत के कोने-कोने और निचले से निचले स्तर पर छुपी प्रतिभा को उभरने का मौका मिलेगा।
कि विद्यार्थियों को अपनी शुरुआती वर्षों में अपनी ही भाषा में सीखने का अवसर मिलेगा। इससे उनका टैलेंट और पुष्पित पल्लवित होने के लिए मैं समझता हूं बहुत अवसर होगा, वो सहज होकर बिना दबाव के नई नई चीजें सीखने के लिए प्रेरित होगा, वो शिक्षा से जुड़ पाएगा।
प्रधानमंत्री ने कहा कि नई शिक्षा नीति जहां एक ओर लोकल स्तर पर प्रतिभा को निखार सकती है, तो वहीं उन्हें ग्लोबल स्तर पर कंपटीशन के लिए तैयार करने का मादा रखती है।
जहां स्थानीय लोक कलाओं और विद्याओं, शास्त्रीय कला और ज्ञान को स्वाभाविक स्थान देने की बात है, तो वहीं टॉप ग्लोबल इंस्टीट्यूशंस को भारत में कैंपस खोलने का भी आमंत्रण है। इससे हमारे युवाओं का भारत में ही वर्ल्ड क्लास एक्सपोजर और अपॉर्चुनिटी भी मिलेगी और ग्लोबल कंपटीशन के लिए ज्यादा तैयारी भी हो सकेगी।
प्रधानमंत्री ने देश को आत्मनिर्भर बनाने के लिए युवा शक्ति का आह्वान किया। Smart India Hackathon एक राष्ट्रव्यापी पहल है जो छात्रों को दैनिक जीवन में आने वाली बड़ी समस्याओं को हल करने के लिए एक मंच प्रदान करता है। Smart India Hackathon 2020 के पहले दौर में साढ़े चार लाख से अधिक छात्रों ने भाग लिया। इसमें सैंतीस केंद्रीय सरकारी विभागों, सत्रह राज्य सरकारों और 20 उद्योगों की 243 समस्याओं को हल करने के लिए दस हजार से अधिक छात्रों ने कंपटीशन में हिस्सा लिया। Bureau report, Rajya Sabha TV.